ओम गुरभ्यो नमाहा ओम गम गणपताये नमाहा ओम अनुमताये नमाहा ओम रम रमाय नमाहा ओम माते स्वरीये नमो नमाहा ओम मात्रपित्र चरण कमले भ्यो नमो नमाहा ओम शांते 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 हरी ओम स्वरी गुरभ्यो नमाहा स्वागत है जोतिस गुर्व को लोड़ी सार और के ला मैं आचारिय संजे बात करते हैं सनी साड़े साती का प्रियड और आपके जीबन के परिबर्तनिय स्थिति को स्विकार कर पाना यही तो समस्या है ना सनी साड़े साती माने परिबर्तन और उस परिबर्तन को जब हम स्विकार नहीं कर पाते हैं और फिर सुधार करने का प्रयास करते हैं तो जीबन में कुछ ज़्यादा ही समस्या बिल्ड़ अब होता है और अगर हम जीबन में स्विकार करना जान जाएं कि यह साड़े साती है और मुझे इसमें जो परिबर्तन होगा उस परिबर्तन को मैं स्विकार करूँगा एक दुसरा क्या जिसका अब तक बुरा हो रहा था उसका अच्छा होगा और जिसका अब तक अच्छा हो रहा था साइद बुरा होगा गरंटी नहीं ऐसा नहीं हो सकता है दोनों का अच्छा भी हो ऐसा कभी नहीं लें कि मैं बोल दिया तो जिसका अच्छा हो रहा था बुरा होगा और जिसका बुरा हो रहा था उसका अच्छा होगा ऐसा नहीं है अर्थात परिवर्तन तो होगा और जो परिवर्तन होगा अगर वो मेरे लिए स्विकारिय हो यानि मेरे जैसे चाहता हूँ ऐसा हो ऐसा तो नहीं होगा और जब नहीं होगा तो कस्ठ होगा है एहला बात अच्छा ऐसा भी नहीं है कि साड़े साथ साल तक आपको ठोकाई पड़ेगा एक के बाद एक एक डोड़े नहीं ही हाँ कुछ को है еक समस्या दुर नहीं हुआ दूसरा समस्या आके पड़ेगा वो पीक sorry में होते हैं उतरते कंडिशन में नहीं होता है तो अभी वो मीन रासी के साथ होगा दूसरा यह ज़्यादा तर कुम्ब के लिए होगा कुछ कंडिशन में का लेड़ी हो चुका है मकर का तो हो चुका है अभी बस पस्ताने से क्या फाइदा वाला केस है अभी आपको केवल वही वही बात को बार-बार मन में सुचते रहना और उसके लिए परिताप करना और यह ढूंड़ना कि क्यूं हो रहा है क्यूं ऐसा हो गया इस प्रस्ते को ढूंडो बीबी अगर मारी या लवरी मारी या लवरी धोका देदी तो क्यूं देदी बच्चे मेरे को मारे फिटे भगाए तो क्यूं भगाए मारे पिटे पैसा खतम हो गया, धंदा चोपट हो गया, बिजिनेस डूप गया, रोड पे आ गया, खाने के लिए पैसा नहीं है, बच्चों का टिवसन फीज देने के लिए नहीं है, स्कूल फीज देने के लिए नहीं है, बीबी का गहना बिग गया, बीबी का गहना बंदक रह गया, रि अक दिमाग में चल रहा हैं चिर्म ऐसे इसी द्वांद में इस्याइक भाव नहीं मैं इस उस्य गरते जिद्टें और भार भार में भुलत चुछ रहते हैं फिर को पुछ के की बारा प स्विस शूरू हुआ नहीं तरहने स्वेटें 5 उनकी आपी ड्यौनथ का परिणाम महनसीख लेबल पर कस्ट आता है और उस कस्ट से निकलने के लिए कोई रास्ता नहीं मिलता है फिर इस कार्य में यूट्यूब थोड़ा सा ज्यादा आपको बेकुप बनाता है आश्टलोजर यूट्यूबर यूट्यूबर आश्ट्रोजर ये लोग ढिली कुछ ना कुछ विडियो बना दिया अब अच्छा समय आने वाला है अब अब आपको कुछ ना और चिंता मत करो और बढ़ा राजियोग है बढ़िया होने वाला है इस सोच में आप कुछ दिन खुश हो जाते हो फिर कुछ दिन के बाद जैसे को तैसा देखा कुछ नहीं हुआ और फिर से परिसानी और फिर माइश आरे यार यह रासीफळ वाले वेकार हैं कोई काम का नहीं है बस बोल देते हैं हुआ तो नहीं और नहीं यह आश्टलोजर नहीं कोई और एस्टलोजर यह के और स्मार्ट बोल लेकि कुछ और संजहने लगा कि फिर वो एक्सcharlyn करने लगा है कि घंटा-दो-दो-घंटा का ऐसा है यह यहां खुसा है यह यहां निकला है राहू के अंदर सुनि के अंदर के तु निकल रहा है तुम्हारा बढ़िया होगा, कोई बोला फट जाएगा हाँ हाँ चलाओ, कोई बात ने कहा जाओगे, चंदुबाभू का है ना तो अपना है यार, काहे टेंसन लेकर कहा जाओगा, बनिया कितना दुर जाओ है ना तो ऐसा है कि यह जो मनोबग्यानिक लेबल पे आप यूट्यूब सुन सुन के क्या करते हो, अपने मन को दिलासा देना है, चलो इस महिना ठीक नहीं हुआ, अगला महिना हो जाएगा चलो इस साल ठीक नहीं हुआ, अगला साल ठीक हो जाएगा, चलो साड़े साथी उतर रहा है सब बोल रहे कुछ सनी बाबा देंगे बंबमाएंगे कुछ को तो मिल गया बड़ा खुस हाँ अस्कलोजर बढ़िया जोतिस बढ़िया कुछ को कुछ नहीं हो रहा है कली एक फोन किया मेरे को गुरुजी एदम पस्त है हालत खस्त है अच्छा जि तो ऐसे लोगों का कुछ ज्यादा समस्या क्योंकि उनका कोट केस्ट चल रहा है डिवस केस्ट चल रहा है लड़ो लगा के वेटा वीवी बबा लबरा लबरी डिवोस ऑकिल खिलाओ और अगर मैं बूलता हूं यार अखिल को लाक रुपय खिलाते जो पंडिक को पचासे जार देके aqui समझ में नहीं आता है बात आईगा भी नहीं हरा दमी को पुजा करने से नहीं होगा जा तु अपना काम कर तो यह एक और उथल उथल चल रहा है चलेगा क्या करें लिखा है दंड भूगतना तो का करें और कभी किसी का heavy accident हो गया, किसी का हाथ कट गया, किसी का पेर कट गया, किसका आँख में operation हो गया, चला साड़े साती में, इसको ऐसा भीमारी हुआ कि मत बुलो किसी को टीमर हो गया, किसी को चलता है साड़े साती में, आगे पीछे चलते रहता है, लेकिन यहाँ सबसे बड़ा क्या है आसा पास आसा का पास पास मने जाल पास मने ट्राफ आसाओं के जंजाल आसाओं के जाल आसाओं के ट्राफ मेरे प्यारे जितने भी मकरू, मटका, मचली थोस दे जाते हैं लेकिन ये समझ नहीं पाते हैं कि साड़े साती भी एक जिन्देगी है जो साड़े साथ साल जीना है और जिना सीख जाओ, तो मेरा चलेंज है, गेरेंटी है, साड़े साती कुछ नहीं करेगा कुछ नहीं, जिने का पधधती को थोड़ा सा परिवर्तन करना, दिनचरिया में एक परिवर्तन करना और वो ही नईसर्गिक, नेचुरल, प्राकतिक जिवनचरिया है कल तक, बिफोर साड़े साती, एड़ टाइम आप साड़े साती, अप्टर साड़े साती, एंड सेम एज़ेटिस फ़र ढहिया, करकर रासी, पृरिष्टिक रासी और आने बला समय में ध्वनू और सिंग, जड़ साल के बाद हो जायागा, मेस रासी का साड़े साती सुरू हो जायागा, तो कोई आपके मेस रासी के पठनार होंगे, बीबी बीबा होंगे, लवरा लवरी होंगे, दोस्त मित्र होंगे, उनको अगर आप चाहो तो अभी से उस प्रकार के परिस्तिती बचा सकते हो, बता सकते हो, किसी भी कंडिशन है, क्योंकि मैं हर रासी के लिए एगजेटी साड़े साती के लिए ही काम करता हूँ, ज्यादा तर मेरा रिसर्च साड़े साती का रहता है, और बड़े बड़े दोस्तों का रहता है, छोटा-छोट चरिया को सेट अप करने सीख गए तो साड़े साती एक बाल माका नहीं कर सकता है और नहीं सीख पाए तो साड़े साती इतना फटाएगा इतना फटाएगा इतना फटाएगा कि बेटा अठा लगाओ मोची का या स्टीच करो तो भी नहीं जिलेगा क्या रहस्य है इसमें पहला है कि साड़े साती हिट ज्यादा तर चंद्रमा को करता है इसका मतलब नहीं कह रहा हूँ कि मकर लगन को नहीं होगा कुम लगन को नहीं होगा मिन लगन को नहीं होगा होता है, क्या बात है यार में लगन से 12 में सवनी चलें, खर्चा नहीं बड़ाएं, यत्रा नहीं बड़ाएं, हॉस्बिटल नहीं लें नहीं हो सकता है, किसको आगे, किसको पीछे, किसको कम, किसको जादा, अपने कुंड़ी के बल के अनुसा features, अपने कर्म के अनुसा forces. में हम क्या करें कि जितने भी साड़े साथी जनित समस्याएं हैं उनसे हम निजात पा सकें और साड़े साथी में होने के बावजुत साड़े साथी लेस जिंदगी हो कि हमेल पता ही नहीं चलना चेहिए कि साड़े साती है और और साल्यसाथी के समय हम इस साड़े साथी जो ड्रींट युद है जो चैलेंज है Information है अब्स्ट्रकल्स हैं, बाधाएं हैं, मानसिक तनावें हैं, मानसनमान का हानी है, समाज के आगे खड़ा नहीं हो पा रहे हैं, निंदा अपमान जुटा लांचन लग रहा है, या फिर हमारे उनकंक्रोल इंदृइहं हमें ऐसे करने में विवस करा देती हैं, या एडिक्शन, किसी को दारूँ, किसी को सेक्स एडिक्शन हो गया, साड़े शाती से पहले, क्योंकि बेडरूम में थे तो बेडरूम के एक्टिविटी बढ़ाएं, और किसी को नहीं भी सब्सक्राइब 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 आपसे बात नहीं कर पाया क्योंकि आपका बेटी साहद बाहर थी और कुली बात कर रही थी ऐसा कुछ अगर घर में होते तो मैं जरूर बोलता है कि मा को दो बात कर लूँ यहां से माफी मांगता हूँ इस वीडियो के क्योंकि मुझे पुर्ण विश्वास है कि ये वीडियो आप जरूर देखोगे और आपका बेटी भी बोली कि मेरा विडियो मत डालिएगा गुरूजी मेरा मा सुनेगी तो दुखी होगी वा क्या बात है मा बेटी का प्यार तो कोई बात नहीं नामने ले रहाँ डरों मत टेकल के लेकिन मेरा भाव है आप तक पहुंचेगाлем ओ partir से पूरा फेदि एक तब मेरे से बात होने से सवा आ के भिड़ गए अचारी जी से बात हो रहा है गुरू जी से बात हो रहा है सब सुन रहें तो मुझे उसमें थोड़ा सा तो यहां यही कहना है कि हम कुछ नहीं केबल दिंचरिया को कंट्रोल करना सीख जाए ना साड़े साती बलकि जो दुखी हो सुखी हो जाओगे जो आज आप बोल देओ कि मेरा सब चला गया सब वापस आ जाएगा चलेंजे आता है यार तुम्हें नहिं विश्वास अलग बात कभ आएगा Guru जी बुड़ा हो गए यह तुम्हारा समस्या है मेरा समस्या नहीं है आईगा तो जरूर भी बाग गए विवा भाग गए आएगा तो वकक्ता आएगा बबुल के आगा आते आते ठकेगा आया है अधिवसीलों का बजार है तो आज बहुत जोर से चलता है अस्ता में देखोगे तो सब पीप आगे तुम लुडुरू है कि लाग तो दारू पीटिंग आगया इसमें बड़े नो टंकी होता है यहां तो दारू पीने के बाद और आधा पेक ही नहीं मार सकते हो तुम प्योर अधिए फुली वाला जिसमें माचिस लगावा तो आग जालेगा अचेली कहा था में हाँ दिंचरिया का सटी तो क्या हमेशा ए साड़े साती के समय देखना है कि मेरा आज का लगन क्या है किस लगन में सुरिय उधर हो रहा है इसे सोचओ कि मकर राशी के लिए यह पूरा डिसम्बर का पूरा अठ्रा तारिक तक कोशिस करूँगा एक अलग वीडियो देने के लिए जब वो अश्टम का बनाता हूँ न हर महिना तो अश्टम चंद्रमा नबम चंद्रमा में बता दूँआ यह होगा तो अभी बनाऊंगा देखते हैं अगर टाइम होगा तो वो अभी तो मकर के लिए बढ़िया है क्योंकि सुबह लाब लगना से ही शुरू हो रहे है सुबह ही लाब कमाना है कमा लो लेकिन जब चंद्रमा आपका 12 में चला जाएगा ठीक दो घंटा के बाद तो लॉस भी होगा उस समय अगर ट्रांजिट करते हो नहीं काम देगा और उसी लॉस लगन में 12 लगन में अगर आप बोलते हो नो बजा है गुरुजी शेयर खुलेगा फिर फस रो यही मार्क करना है कि कौन सा लगन मेरे लिए लॉस टाइम अचा उसमें फिर गोरा चेक करो अगर रिपल्स नरजी यहां पर चल रहा है तो लब दे देगा घंप कर लाएं समय मैं जो काम करा हूं ग्यान का काम कर लो रहा हूं में करा हूं फिजिकल कर रहा हूं इतना ही तो पेसाब जाओ त्याक कर रहे हो लेकिन यह चेंज है खाली खाना खारे हो है मेहनत का काम है यार दाया इसी प्रकर थोड़ा सा गोरा स्वर लगन नुख्यत्र रासी देख लिए थोड़ा थोड़ा दोजी रखना पड़ेगा यार इसलिए तो साड़े साती है अले इतना कौन साय गुरुजी दम लाइन में बताओ फिर रो ज्यान अभी हीना पसुभी जवान तीसरा देखना कि तत्व क्या चल रहा है अभी सोचो कि अभी सुबह सुबह नौ बच के दस मिनिट पे धनू लगना में टाइम चल रहा है हो रहा है इस समय पकड़ो मंगल का है पकड़ो अभी सुल्य मंगल का हो रहा था इस समय देख रहा है कि सब कुछ फाईरी तत्व में चल रहा है लगना फाईरी और हो रहा फाईरी और चंद्रमा भी जाके मेस में बेठा है है ना मेस में तो था तो फाइरी हाउस में मून कहीं से कुल्लस नहीं है लेकिन देख रहे हो कि आपका सिस्टम स्लोडाउन चल रहा है माया चल रहा है ठंडा चल रहा है और इस समय अगर कोई भी निर्णाई ले लिए तो मिस्मेच कर रहा है न तो फिर वहाँ आपको उर्जा मिलेगा अच्छा ये साड़े साती के दोरा नौरेक चीज़ देखोगे पकल्ड सुबह से फूल एनरजी था साम को डॉल होगे थकाबट हो गया बोड़ी एनरजी साथ नहीं दे रहा है तो इन mycor changes को अगर अप अनभव कर लोगे कैसे करोगे दिनजरिया को shut up करो नक्यत्र डायरी बताये था कैसे नक्यत्र का डायरी बनाओगे एहर महेना क्या मिल रहा है किस नक्यत्र में क्या आ रहा है मैं रासिफल बदाता हूं क्या रहा है नोट नोट करके चलो कि आज नखेत्र क्या हुआ क्या मिला डाइरी अस्टो डाइरी मेंटन करना सीख जाओ गए बढ़िया है बना लो नहीं बनाओ तो मेरे को कोसिस करूंगा मैं आप लोगों को बना के दूँ अगर ज्यादा लोग डिमांड करेंगे तो आश्टो डाइरी दूँगा आप कर ले ना देखते हैं क्या होगा आगे सोचे तो प्रोब्लेम नहीं होगा नेक्स्ट बात है इंपोटन पॉइंट क्या सुबह उठते ही पहले देखो कि मेरा कौन सा स्वर चल रहा है थोड़ा दिर बैठो लाइट मेडिटेशन करो उसके बाद जो स्वास् पेर को जमीन में रखना यह फर्मला को भूलना नहीं नेक्स्ट है मैं स्वास्त चाली सा बताया हूं दिन्चरिया कैसे हो तो उस स्वास्त चाली का चाहा को फोलो करना चोथा इंपोर्टन और जो इस वीडियो का सबसे क्रीम पॉइंट है वो क्या बोलना चाहता हूं यह नहा लिया धो लिया तुरंट पहला काम जब तक पूजा खतम नहीं करते जब तक जब नहीं खतम करते जब तक प्राणायम खतम नहीं करते तब तक काम में नहीं निकले तब तक कोई दुसरा काम नहीं तब तक खाए नहीं पीए नहीं बैटी और बाकी कुछ नहीं ले यानि साड़े साती के समय में सुभे का एक घंटा, साथ मिनिट, हंड़ेट पर्सेंड जब माला को दो, मेडिटिशन को दो, प्राणायम को दो कौन कौन से करने हैं गुरु जी, ये ट्रेनिंग माला भी सह है, साड़े साती का मैं आज तक कितना कोशिस किया कि दे दू दे दू दे नहीं पाया, साड़े साती में कौन कौन से आसन करने हैं, बहुत लोग बोलते हैं, खड़ा हो नहीं पाते हैं, ताकत नहीं रहता है, यह जितने सारे मैं बोल रहा हूं यह सब सोके होते हैं बड़ा आनद आता है योग निद्रा कि दुसरा है एक घंटा मेडिटीशन हो सके तो तीन बार तीन बार गुरुजी काम कब करेंगे अरे भाई मुसल्मान भाईयों से असी को पांच नमाजी होते हैं हजार काम रहेगा मैं कलकटा में मुसलिम के पास क्यमरा खरीद ने गया तो क्यमरा बेचो पैसा आए कस्टमर या भाण में जाए पहले नमाज करेगा बिट्टा उसके बाद बाकी काम अब बता उनको कहें साड़े साती मुसल्मान भाई फोन किये हैं मेरे पास कई मुसल्मान भालों का कुंडली देखा हूं कोहेत वेत का देखा हूं बड़ा दिनार दोलार रोलर दियें लेकिन जितना आप हिंदूओं को हुआ है उतना मुसलिम को नहीं उनका भी है उनको भी कॉस्ट है लेकिन मैं उनको उनका रेमेडि देता हूं भाई पास नमाजी बन मैं भी खुद नमाज कैसे आदा करते हैं सीखता हूँ क्योंकि नहीं घुसोंगा तो कैसे रेमेडी दूँगा उसको उसका पासवार्ड मुसलिम पासवार्ड उसको हिंदी पासवार्ड दे दें कहां से होगा क्रिस्टियन के साथ भी चलता है हम लोग का कोई मतलब नहीं है कोई हिंदू पासी जूस ना मतलब कोई नहीं तो ये इसमें यही कह रहा है कि मला उठाओ लेकिन आप बोलते हो कोई एक हनुमान चालिसा करते हैं एक मला करते हैं भाई मेरे साड़े साती का जो बिमारी है एक सो चार डिगरी का टेंपरेचर चल रहा है पाँच एमजी का टेबलेट दोगे पाँच एमजी नहीं ठीक होगा ना उसको हैबी मेडिसिन चाहिए तो क्या करना चाहिए गोशिस ये करो कि जब तक एक घंडा डिप साधना पे नहीं जाते हो डिप जब यार मेरे साड़े साथी के समय में तेरा माला जब करता था सुबे तेरा माला दोपहर का गाइतरी साम का रातिरी का और रातिरी का पाट अलग अलग और जानते हो काली का पुझा तो दिन में होगा ने वो तो रात कही होगा हबन अलग आज भी करता हूँ आज भी डेली होता है मेरा अभी जा रहा हूँ जंगल में तो जंगल में करूँगा इसका मज़ा कुछ अलग रहता है तो बाप जितना ज़्यादा ये साधनाएं होंगे उतना ज़्यादा आपको जीवन में रास्ता दिखेगा मार्ग खुलेगा आपके प्रस्णों का उत्तर मिलेगा मेरे पास बड़े सारे आते हैं गुरुजी पैसा नहींगे इख अगर उत्तर नहीं मिल याए मेरे को बोलना कोई कोणी दिखाने का जरूद तो एक घंटा बैट पकड माला कर जब मेरा कोई मंतर ऑंतर नहीं चल काउंट कर एक से दस दो गिन्न ना फिर दस से मिंधी करते एक तक का रहा पर पिचान चल देख से थे, करते हैं शमतकार होता है हां किसी का साधिन लगता है किसी का दस दिन लगता है ओतना टाइम किस के पास है आप उतर दे दो मैं बहुता है उतर तेरे अंदर से निकलना चृट ले तो ये क्यों होता है ऐसा क्या होता है वेसा सोचो तेक भाही आप भी ग्चान सवुआ हूँ मैं भी ग्चान सरूँ ऐसा नहीं कि मैं सरज़़गत ya हूं नहीं हुआ हैं थोड़ा-बहुत झानता हूँ योग झानता हूँ निरुपत ध्यूपत और पंछह उपरी उपरी जिंदेगी और साड़े साथ तो इसलिए आया है कि तुम अंदर को त लगाओ तुमारे अंदर जाओ तुमारे अंदर ही उत्तर चपा हुआ है तुम बार वह पीसियार से पूछ रहे तो इतने सारे लोग ट्राफिक को कहां से हैंडल कर दो अच्छा उतना में चलिया आगा कुछ लोग है जो उनको पैसा से कोई मतलम ने लो पैसा कितना लेना है लो लेकिन आभी करो आभी देखो ये भी है उन वेचारों को का करें अच्छा बोलते हैं अभी तुरंट तुरंट फटा फट अरे बाप पढ़ने तो दे एक घंटा कम से कम काम छोड़के तो पढ़ूगा तब तो ते मुझे ये देखना पड़ता है कि बेटा इसको उतर किस मैं दूं कौन से लगन में इसको इससे बात हो तो इसको समाधान मिलेगा इसका माइंड ब्रेन सुपोर्ट करेगा अगर ये आप बोलोगे नहीं अभी अभी तुरांत ये बाबू ऐसा नहीं होता है रे आपको थोड़ा सा इंतजार करना पड़ेगा आप नहीं करोगे इंतजार तो प्रब्लेम है बिलोगा है कि कौन से हो रहा कौन से लगन में आपके लिए समाधान निकालो ठीक है सुबेर आप बुकिंग करा लिए हो एपन्टमेंट फिक्स हो चुका है ठीक है एक घंटा वला को भी तो एक घंटा टाइम दोगे ना अभी दिया तो अभी तुरंट दुकान खुला है किसी का लाइन में देख रहा हूं कोई अलड़ी लाइन में है अभी नहीं नह करना पड़ेगा और दूसरा यह है कि आपके लिए मुझे समाधन देना है तो आपका स्वीटेबल टाइम मुझे देखना पड़ेगा कि इस लगन में इस होरा में इस नक्षेत्र के इस पद में इससे बात करूंगा तो इसको उत्तर सही मिलेगा और यह सांध होगा मैं आपका कल्यान के लिए कोसिस करूंगा ना सर 24 आवर 24 आवर ठीक है अगर एक घंटा के अंदर में भी है तो मूर्त तो देखलूंगा कि चलो एक घंटा के अंदर देखना है तो एक घंटा बालों के लिए तो अलग एकदम एमार्जनसी वाला यानि एक किसी को कैंसल किसी का कुछ हो गया बड़ा समस्या है मार्जनसी लाइन में आ गया माप करो थोड़ा सा और सुचो जब कोई अमर्जनसी लाइन में इतना पैसा दे के अमर्जनसी बुक करा रहा है या 24 आवर बुक करा रहा है अभी का भी बुक करा रहा है और जिनको आराम से हो तो साथ दि लुए संदू यह है कि यह जो आपका जीवन व्यवस्ता है जिसमें मैं कह रहा हूं कि सुभे-सुभे आप मेडिटेशन करो ध्यान करो जब करो और अब जितना ज्यादा मेडिटेशन एक घंटा का प्राक्टिस करो यह बोल आप उसको किस प्रकार करते हो अपने को बोरिंग करते हो अपने अंदर घुषते हो तो उतना पज्ञान का पानी निकलेगा प्रसन का उत्तर निकलेगा और तिसरा यह है कि इतना positive energy कमा लोगे कि दिन में क्या है time zone ही है जो आपको बाधा देने आया है उस समय कुछ भिगडेगा किसी accident होगा गलत नहीं होगा लॉस होगा बिजनेस लॉस होगा कोई धोका देगा कोई misbev करेगा कोई insult करेगा सुचो यह वीडियो को कास्ट में सुबह करने बाला था गोबी के साथ बैठके मेरा फारमाउस का गोबी के साथ बैठके कर रहा था तब तक दो आदमी आ गए जब अरदस्ती अब पिता जी क वह नहीं कर रहा हूं और जो करना चाहिए कोई और काम करने लगे है डाइवर्शन आएगा और यही सबसे बड़ा प्रॉब्लम है तिसरा यह कि जो काम करने का प्लानिंग बनाए हो सिडूल बनाए हो टार्गेट बनाए हो अच्छिबेंट करने का बात कर रहे हो वहां से यही तो साड़े साथ ही करता है और अभी मीन रासी वालों को ज्यादा होगा क्योंकि रहू बैठ है ज्यादा डाइवर्शन होगा डाइवर्शन क्या उल्टा करा देगा सिधा जाना चाहते तो पीछे जाओगे फिर वहां से याद आएगा फिर आगे जाओगे तो ऐसे कं दरजी को थामने के लिए कि नहीं मैं अपना स्टेरिंग मजबूती से दोनों हाथ में पकड़ा हूं आगे देख रहा हूं कैमरा के तरफ नहीं देख रहा हूं और बात कर रहा हूं मेरा बात रेकोडिंग हो रहे है और जिस रोड में गाड़ी चला रहा हूं यहां उतना गड़ी आ जाएगा जाएगा हम चल रहे हैं तो confidence है तो कोई चिंता का बात नहीं तो यो अबस्टरकल लाइब में आते हैं वो सबसे ज़्यादा किसका अबस्टरकल है माइंड का क्यों जो बास्ट में घट गया उसी को तो बार-बार repeat कर रहे हो मन में मन में बार-बार-बार सोचना चल रहा है सोचना चल रहा है अनू सोचना चल रहा है दुखी हो रहे हो कश्ट हो रहे हो बदला लेने का भाब आ रहा है मार देंगे काट देंगे हार देंगे पीट देंगे चोड़ेंगे नहीं तार देंगे मोड देंगे उखाड देंगे तो चल रहे हैं अब ऐस अगर चला, आपका मन में ऐसे ओभर थिंकिंग चला, हाई ट्राफिक तिंकिंग चला, आगे रास्ता क्या करोगे, यही साठे साथी है, और कुछ नहीं है, आपके साथ ऐसा कुछ गंदी घटने घट गे हैं, जिसको बार-बार सोच रहे हो, कुछ लोग तंतर मंतर के पीछे, कुछ लोग आस्तिलोजर के पीछे, कुछ लोग कोई ऐसे जो बड़े समझदार काईट के होते हैं, है की नहीं, अडवाईज चांद जिसको बुलते हैं, अडवाईज मतलब हिंदी का क्या हुआ, वही चांद, उनका काम को यह नहीं, अडवाईज देने वाले, बस अपना सुनो, अपना देखो, अपना नहीं सुनने आता है, अपना सुनने नहीं आता है, जब अपना सुनने लग जाओगे, काम हो जायगा, तिसरा बिंदु क्या है, तिसरा बिंदु यह है कि आपके जीबन में कल तक, before साड़े साथी, आप अपने को बहुत अच्छा मानते थे, बड़ा मानते थे, महान मानते थे, गुड मानते थे, एक प्रकार का सुपिरोर सिटी मानते थे, हम ही हम नहीं है गम, खाएंगे हीम क्रिम, यह ही सोचते थे, तो यह जो कम्पलेक्स था, कि मैं ही बड़ा, और जब सनी साड़े साती आपका यह जो घमंड का दात को तोड़ के रख दिया, अब हजम नहीं हो रहा है, है, तुड़िया, कल तक हम अर्बो में, खरबो में, टर्बो में खेलते थे, चार-चार गाड़ी थे, बीबी के पास इतना गहना था, आज भी गया, नहीं है, बड़े-बड़े फैक्टरी था चला गया नहीं है हर साथे साथी में बड़ो बड़ो को देखा हूँ ना करगड़ते हुए गाड़ी कार विग गया साइकल पे चलाते हुए चलते हैं इसमें क्या टेक इप इसे का कर सकते हैं अपने सुपरियोर सिटी को क्यों दिखाएं, सुपरियोर कमप्लेक्स को लेकर क्या करें हो, चला गया चला गया, लेकिन फिर बढ़ोगे, सनी फिर बढ़ायेगा, ऐसा नहीं, गिरा दिया तो छोड़ देगा, ना बढ़ाता है, लेट होगा, लेकिन मैं जो कह रहा हूँ कि दिन्चरिया को समालोगे, दिन्चरिया को समालना मने बैलेंस करना, दिन्चरिया को समालना मने अपने हैंडल को इमानदारी से पकड़ना, श्टेरिंग को समालना, और समालोगे यही तब जब दिन्चरिया ठीक करोगे, और सुबे, दो पहार, साम और रात को जब करोगे, ध्यान करोगे प्राणायम करोगे योग निद्रा करोगे अगनी होत्र करोगे महिला हो तो बली वश्य करोगे महिना का संक्रांती अमाबास्या पुर्णमी को हबन करोगे इस्ट देवी का जाब करोगे सनिबार वाला जो भी के रेमेड़ी है हो करों गए बहुत से रेमेड़ी हैं उसको क्या बताना आम है ग्लाइकोडीन है उसको थोड़ी हम लोग प्रेस्क्राइब करेंगे च्छाया दान कर दो तेल का दिया जला दो अनमान चालिसा कर लो यह आम चीज है, जुता जान कर दो, छता जान कर दो, चपल जान कर दो, सनी बाबा का चालिसा पढ़ दो, यह सब क्या है, वेरी बेसिक, फर आल, ग्लाइकोडिन, डॉक्टर कभी लिखेगा, ग्लाइकोडिन खाओ, खाओ सिंकारा, सरकामारा, यह नहीं बताएगा, हम लोग लेकिन इन सब को करने के साथ, आवस्यक्ता क्या है, दिन्चरिया को बैलेंस करो, इसलिए रासिफल नहीं तो नहीं बताता, बंद कर दूँगा रासिफल, जा ब्रावले, और मेरे रासिफल, टेक्निकाली आपको कोड बताना, यह नहीं कि कल आपको घुडा टिम मिलेगा क कि नहीं, बाबा का ठुलू मिलेगा कि नहीं, नेगेटिव टाइम है, यह पॉजिटिव टाइम है, यह होरा मिसमेच है, दिन का एनरजी यह है, यहाँ यही कहने का मकसद है, कि सुबे का अरली इन दो मॉर्निंग का टाइम को अगर जब कर लेते हो, और मन के अंदर का कलु प्रीदिगा मिल जायाएका, और जब बिक प्रियर्ड है और आपके साथ जिंदेगी में दूर्घटनाएं घट रहे हैं, कहीं बीबी वीबा के साथ जगडा टेंशन, कहीं पडोसी के साथ जगडा टेंशन, कोई कोट कचरी माली मगदमा का टेंशन, कोई बिजनेस में आ रहा है मोबाइल बंद करके बैठे और उसका टेंशन कोई तंतर मंतर धोका दे दिया उसका टेंशन वो सबका चिंता चल रहा है बार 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 चल रहा है तो आपका एनर्जी आपका ताकत आपका सक्ति चिंता चिता समान चिंता आपको सक्तिहिं कर दे रहा ह और जब तक इस चिंता का ट्राफिक को, इस टॉक को, हर दिन तो एकी चिंता है ना, दूसरा तो कोई चिंता नहीं होगा, जिसको धोका मिला है, धोका का चिंता, जिसका पैसा कमी है, उसको पैसा का चिंता, जिसका बिमार है तो उसको बिमार का चिंता, एकी थोट तो, और कह परनाम कर दिया क्यों निंदा कर दिया क्यों फेस्बेक कर दिया उसका तो आगे तो कुछ नहीं एक ही थोट आए बार-बार पागलपन का हद और वो धीरे-धीरे क्या होता है मजबूत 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 स्ट्रॉंग स्ट्रॉंग होने लगता है तो इसको जब तक आप Relis Down नहीं करते नया काम में सफलता नया काम कर भी लोगे उठा भी लोगे उठा भी लोगे गुरुजी बीवी का धुका बला केस में फसे हैं निवसा डिबसी केस में नया बिजनेस करना चाहते हैं कहें मातपची कर रहा है तेरा तो 90% थोड़ हुआ है तू अभी क्या उखाड ल तुम्हें विश्वास नहीं है तुम समझो तो बाप चाहे मक्रू हो चाहे मटका हो चाहे मीन हो मचली हो चाहे आने वाला समय में बेड़ा हो बेड़ को तो और समझाना मुस्कित कुन समझाए तो इतना ही मेरा इस मकसद है बोरिंग यूरसेल ज्यादा डिप में जाओ यजसे जैसे आप अंदर जाओगे तो देखना कि आप ही के अंदर से समाधान निकल के आएगा। condition build up होगा कि आप जो अभी जिस समय जो आपके मन में एक ही काम चल रहा है ना ये करूं कि ये करूं थोड़ा सा गुरुजी कुंडली देख के बता दो कि क्या करें तो सफल हों पहले ये करता था भी फल हो गया ठीक है लेकिन बता भी देने से तुम सफल नहीं होगे क्योंकि तुमारे अंदर का जो मैंटल एनर्जी है अभी उस लेबल पे नहीं आया है और अगर दसा अंतरदसा इस समय स्वीटेबल है कर सकते हो- तो इतना तो LO यो गलती कल भी करते थे आज भी करोगे तो कैसा होगा चलो कलतक करते थे कुछ नहीं मानते थे नहीं देखते थे बिना लगन बिना रासी बिना नखेतर देखके कुछ भी कर लेते थे अभी तो सीख जाओ अभी तो अभी तो मेरे साथ इतना दिन से जुडित हो कोई सो विडियो देख लिया कोई हजार विडियो देख लिया गलती मत करो कि कौन सा सही समय है, सब खेल समय का है, समय साड़े साती का तो बिगड़ा हुआ, साड़े साती उत्रा तो अच्छा हुआ, तो मेरा जो क्रिम पॉइंट है, मेरा जो मुक्ष्य पॉइंट है, आसा करता हूँ, आप समझे होंगे, और आपको सुबे सुबे कम से कम तेरा चोदा माला बारा माला ग्यारा माला का जाब इस समय आप लोगों के लिए जिन मकरूओं को बोला था कि देखो अभी करेक्शन का टाइम है एनरजी रिकोबरी का टाइम है आपको जरूर मिलेगा पैसा मिलेगा रिकोबरी होगा उतरते सनी साड़े साती देगा लेकिन दे इस रहा है क्योंकि आप अपने को मजबुत करो अगला 30 साल का प्लानिंग के लिए चलिए नदी आ गया तो यहां इतना ही कहने का मकसद है कि सुबे का एनरजी ठीक करिए दोपर का एनरजी ठीक करिए दिन चरिया में कुछ ज़्यादा मेडिटेशन का आवस्यक्ता है थोड़ा थोड़ा करके देखोगे कि नहीं हो रहा है तो इसमें आपका ही नुक्सान होने बाला है थोड़ा कुछ ज़्यादा का आवस्यक्ता है इस समय आपको और थोड़ा फिजिकल, सारेरिक, मानसिक और प्रानिक तिनों लेबल का अभ्यास का आवस्यक्ता है मेरा चलेंज है मेरा गरेंटी है 90% लोग इस साड़े साथी के बरतमान के recovery zone में special ही मकरू के लिए बोल रहा हूं कुम्बु के लिए late लगेगा अभी time है मेन के लिए तो 30 तरपे है तो मकरू के लिए special कह रहा हूं कि हां हो जाएगा दिख रहा है लेकिन उपयोग करो और अभी से बोल दे रहा हूँ सूरियों अभी 12 में आने वाले हैं खर्चा थोड़ा कराएंगे लेकिन छटा को देखके रोग रिपू रण से मुक्ती भी देंगे गुप्त सत्रू कई सारे आपको इस समय देखने में आएगा म सुर्जा बढ़ेगा ऐसे ऐसे बढ़ेगा और हां आपके होस्पिटल का खर्चा भी बढ़ सकते हैं भी परितराज योग बन रहा है तो अश्टमाधिपती 12 में आ रहा है तो उसका भी आपको फल मिलेगा अच्छा फल मिलेगा लेकिन उस समय देखना कि अर्ली इंदो मॉ 12 सुर्य का स्थिती चालू होगा और ये जब चालू होगा तो उस समय आपको कुछ परिशाने भी होंगे और कुछ फाइदे भी होंगे तो आप लोग तो फाइदा का तो नहीं गिना होगे लेकिन जब परिशाने आ जायागा तो आँ गुरुजी गुरुजी अशा अशा नहीं इस समय से अगर जान लोगे और अभी का जो टाइम प्रियर्ड है क्यूं बोल रहा हूं सूरिय लाब का सूरिय हो गया ये अभी क्रोस करेगा आगे चलके लगन में बैठेगा दुतियों में तुर्कियों में जागा तो और रहू के साथ ग्रहन करवाएगा और हमेशा याद रखना मकरू प्यारे मंगल तुमारे घर में गुशने वाला है एक कोचर के बाद सिद्धा गुशेगा आपके घर में उच्चका होगा है की नहीं सुखाधी पती लाभाधी पती उसेगा अच्छा होगा लेकिन अभर पावार कर देगा और उसके बाद बिपद किसके लिए होगा कुम्ब के लिए धेर सारे आत्मात्या प्रब्रति प्रबणता बढ़ेगा लेकिन ये मत सोचो कि मकरू को नहीं होगा होगा वो भी होंगे कुछ का हो भी गया है तो अभी से इसके लिए एनर्जी को अगर सही उप्योग करना सीख गये हो इस समय चाहिए आज तक नहीं बोल रहा था आज बोल रहा हूँ कि ये अभी चाहिए उस समय वो मानसीखता नहीं था मेरा चैलेंज है गरंटी है कि जितने सारे अभी भी पस्त चल रहे हो ठीक हो जाओगे अच्छा हो जाओगे और ये जब से जब एक एक घंटा का जब लोगे अनुष्टान करोगे माला करोगे उसका हबन कराओगे दसम सुरू हो जाओ जो लोग मैं इसलिए इस आसा में बोल रहा हूं क्योंकि बहुत सारे लोग इस बात का मुझे बोले हैं कि गुरुजी आपका वीडियो देखके हमने यह यह अभन कराया और देखो यह अच्छा फाइदा मिला तो प्रेरा मिला है मेरे को मेरे मेरे अंदर औ कि हाँ मेरा बात सुनके किये और उनको फाइदा हुआ तो और होगा और अच्छा होगा अगर इतने लोगों को फाइदा मिला है इतने लोग कमेंट में बताए हैं कुंडली देखने के समय बड़े सहर्स और आनन्दित रूप में बताए हैं तो मेरे अंदर तो और आत्मा विश्वास आया कि बोलो बाई करो अच्छा से करो तो ये जो नेगेटिव टाइम जोन थोड़ा बहुत तो नेगेटिव होगा देखो साड़े साथी में 100% कोई भी आस्टलोजर बोल दे कि आ तेरी तेरा राज्योग खुल गया सब ठीक हो जाएगा नहीं बाबु नहीं जब तक कुम्ब को पूरा नहीं छोड़ता है 10% 20% का तो पूल रहेगा वैक पूलिंग रहेगा सनी छोड़ेगा नहीं कुछ भी हो जाए है कि नहीं वो रहने वाले हैं वो रहना सभाविक बात है नहीं तो क्या बात का साड़े साथी अच्छा देगा उतरता है लेकिन हमे कहीं गलती किये तो बड़ा हीट कर देगा धन्यबाद नमस्कार